फ्री फ्री फ्री। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल फ्री। दोस्तों, जिला yamunanagar के कस्बा chhchhrauli और bilaspur वासियों के लिए आज बेहद ही खास वीडियो होने जा रही है, जिसमें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट उपकरण यहाँ पर दिए जा रहे हैं। कौन-कौन व्यक्ति इन उपकरणों का लाभ उठा सकता है, कौन-कौन क्षेत्रवासी इनका लाभ उठा सकता है, दोस्तों लगातार वीडियो के साथ बने रहिए। तो आप देख सकते हैं bilaspur के एसडीएम साहब जो है यहाँ पर अपने हाथों से जो है व्हील चेयर वगैरह और जैसे आंखों के चश्मे वगैरह और भी बहुत सारे उपकरण हैं। तो दोस्तों हमारे साथ वीडियो के साथ बने रहिए तो आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। खासकर chhchhrauli वासियों के लिए और bilaspur कस्बा वासियों के लिए जो है ये खबर खास होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, chhchhrauli कस्बा वासी जो क्षेत्रवासी जो हैं, इसके आसपास जो गांव पड़ते हैं या bilaspur हैं या bilaspur के आसपास के गांव पड़ते हैं, उनके लिए आज की खबर बहुत ही खास होने जा रही है। दोस्तों 7xharyana में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं chhchhrauli के यहाँ पर जो एक विशेष शिविर कैंप यहाँ पर आयोजन किया गया आज, जहाँ पर आज जीवन, जीवनदीप संस्थान yamunanagar, Lions club yamunanagar Jagadhri ईंट भट्टा संगठन की तरफ से जो है ना एक रक्तदान शिविर और स्वास्थ्य टीकाकरण शिविर का यहाँ पर एक आयोजन किया गया है, जिसमें जो है जो लाभार्थी हैं जैसे कि विकलांग हैं या अपाहिज हैं या फिर अन्य प्रकार की जो है यहाँ पर जो फैसिलिटी है, किस प्रकार की फैसिलिटी यहाँ पर दी गई है और कब कब यहाँ पर इस प्रकार की फैसिलिटी यहाँ पर दी जाती है, हम पूरी जो है इसके ऊपर वार्ता करेंगे। और क्योंकि हमारे साथ जो है इस संस्था के जो है आयोजक यहाँ पर इस संगठन से जुड़े हुए व्यक्ति हमारे सामने जो है यहाँ पर आप देख सकते हो हम बैठे हुए हैं, इनसे हम चर्चा करेंगे कि यहाँ पर ये किस प्रकार की सेवा इस संगठन के द्वारा यहाँ पर दे रहे हैं। चलिए इनसे हम बात करते हैं। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर देना है, चैनल पर यदि नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना है, क्योंकि जिला yamunanagar वासियों के लिए एक विशेष चैनल है। अजय कुमार मिश्रा जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो दोस्तों इनसे हम बात करेंगे कि जीवनदीप संस्थान की शुरुआत ये कब की गई है और ये कब कब यहाँ पर इनकी सेवा दे रहे हैं, कितने समय इनको हो गया है, कौन कौन व्यक्ति यहाँ पर इस इस संस्था से लाभ उठा सकते हैं। तो चलिए इनसे बातचीत करते हैं। डॉक्टर साहब आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। अ, सर ये आज जो यहाँ पर, अ, यहाँ पर ये रक्तदान शिविर और स्वास्थ्य और टीकाकरण जो शिविर यहाँ पर आयोजन, आयोजन किया गया है, इसके बारे में सर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि har varsh ki bhati इस वर्ष भी chhchhrauli government senior secondary school में रक्तदान शिविर, टीकाकरण शिविर और स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया है, जिसमें घाड़ क्षेत्र के जैसे chhchhrauli, प्रतापनगर, bilaspur, इन क्षेत्रों के 220 गांव के ज़रूरतमंद लोगों के लिए ये कैंप लगाया गया है, जिसमें अन्य बीमारियों के इलाज जैसे ब्रेन के, आई के, ईएनटी के, टीथ के, कार्डियो के, स्किन के, रेस्पिरेटरी के, ऑर्थो के सभी बीमारियों का इलाज, दवाइयाँ, नज़र के चश्मे ईसीजी, खून पेशाब की जांच, कान के सुनने की मशीन, टीबी की जांच, कोविड का टीकाकरण, सभी कुछ यहाँ पे हो रहा है। इसके साथ ही चलने की छड़ी, चलने की बैसाखी, चलने का वाकर, चलने का व्हील चेयर, ये सारी सुविधाएं यहाँ पे मुहैया कराई जा रही है। साथ ही अगर किसी व्यक्ति को कोई चीज़ या वस्तु कम हो जाती है तो हमने 16 मार्च का समय रखा है। 16 मार्च को पुनः हम अनाज मंडी में उसको प्रोवाइड करेंगे। हमारा मकसद ये है कि जो सही मायने में ज़रूरतमंद लोग हैं वहाँ तक हमारी सेवा पहुँचे। समाज में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये सारी चीज़ें खरीद नहीं सकते, जैसे व्हील चेयर है या कान के सुनने की मशीन है या ब्लड डोनेशन है। तो इन सारे क्षेत्रों में काम करने से लोगों को बहुत लाभ होता है। और इस कैंप के लिए हम कम से कम 15 से 20 दिन मेहनत करते हैं फील्ड में, ताकि हर जन जन तक हम जाते हैं और इस कैंप के बारे में बताते हैं और लोग आज आकर लाभ उठाते हैं इसका।
तो सर यहाँ पर जो जो व्यक्ति अगले साल, जैसे आप इस कैंप का आयोजन अगले साल करेंगे तो इसके लिए उनसे आपसे जो कांटेक्ट करने के लिए कांटेक्ट नंबर आप दे पाएंगे सर, जो, जो आपसे लाभार्थी हैं, जो इसके योग्य हैं, जो
आप आप ये समझें कि इस क्षेत्र में हम, हम मेरा हर अच्छे जगहों पे उठना बैठना है और सबके पास हमारा नंबर होता है।
हाँ जी।
और जब हम प्रचार करते हैं तो हमारी प्रचार वाहन भी गांव में जाती है, हम लोग बैनर भी लगाते हैं, अखबार में भी डालते हैं और स्कूलों में भी जाते हैं। स्कूलों के माध्यम से भी हम सबको बताते हैं, मंडी के माध्यम से भी सारे किसानों को जानकारी होती है। साथ ही जो बीडीओ ऑफिस में सेक्रेटरी जो होते हैं, जो ग्राम पंचायत स्तर पे काम करते हैं, उनको भी इसकी जानकारी दी जाती है ताकि वो अपने ग्राम पंचायतों में बताएं। साथ ही जो सरपंच होते हैं गांव के, उनको भी इसकी जानकारी दी जाती है। उनको मालूम होता है कि हमारे गांव में कौन सा व्यक्ति ज़रूरतमंद है, तो वो लोग भेजते हैं यहाँ पे और उनको लाभ मिलता है। आज भी आप देखेंगे कि कलेसर तक के लोग इसमें आए हैं। कलेसर, प्रतापनगर, bilaspur, कपाल मोचन, रंजीतपुर, धनौरा, लेदी, ये सारे एरिया के लोग इसमें आए हैं और सब इसका लाभ उठा रहे हैं आज।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि संस्था के द्वारा जुड़े हुए गणमान्य व्यक्ति और एसडीएम साहब bilaspur ने इस संस्था में आकर यहाँ पर शिविर में आकर जो है दीप जलाकर जो है इस शिविर की शुभ शुरुआत की। तो आप देख सकते हैं दोस्तों लगातार हमारी वीडियो के साथ, तस्वीरों के साथ आप बने रहिए। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना है। चैनल पर यदि नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि यह चैनल हमारा यूट्यूब के साथ साथ हमारा फेसबुक और पब्लिक ऐप पर भी आपको उपलब्ध हो पाएगा। Thanks for watching.